राधे राधे दोस्तों, आज हम आपको सुनाएंगे अवसान माता और एक ब्राह्मणी की कथा। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल Apni Sanskriti को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें। एक गांव में एक ब्राह्मण अपनी पत्नी के साथ रहता था। ब्राह्मण अपनी पूजा पाठ के अपने घर का गुजारा किया करता था। वे बहुत गरीब थे और पूजा पाठ से जो पैसा मिलता उसी से वह अपना गुजारा करता था। ब्राह्मण के विवाह को कई वर्ष बीत चुके थे, लेकिन ब्राह्मण के कोई औलाद नहीं थी। ब्राह्मण की जो पत्नी थी वह भी बहुत पूजा पाठ करने वाली और संस्कारी थी। वह जहाँ पर भी माता रानी की पूजा होती उसमें जरूर जाती और उसके बाद अपना पूजा पाठ करके भोजन करती, गाय और कुत्ते को खाना देती और चिड़ियाओं के लिए भी, जो पक्षियों के लिए दाना पानी रखती। उसके बाद ही वह भोजन करती थी। ऐसे करते करते उसे काफ़ी दिन हो गए और उसने माता रानी से मन्नत मांगी थी कि अगर मेरी गोद भर जाएगी तो मैं माँ सास सुहागनों को बुलाकर पूजा कराऊंगी। और माता रानी की कृपा से उसके एक बहुत सुंदर पुत्र हुआ और उसने माता रानी की खूब अच्छी पूजा कराई, सास सुहागनों को बुलाया, कथा आरती कराई और वह इस नियम को हमेशा करती रहती थी। उसके घर में एक नीम का बहुत बड़ा पेड़ था। उस पेड़ पर एक चिड़िया रहती थी। वह उस ब्राह्मणी को पूजा पाठ करते हुए देखती थी और उसकी भी जो है माता रानी में श्रद्धा बढ़ती जा रही थी। वह चिड़िया भी माता रानी को बहुत ध्यान लगाती और उनका मन ही मन जाप करती। एक दिन चिड़िया जिस नीम के पेड़ पर रहती थी वह ब्राह्मणी के आंगन में था और चिड़िया उस पे बहुत खुश थी। एक दिन कहीं से उड़ता हुआ एक कौवा आ पहुंचा और वह चिड़िया वाली डाल पर आकर बैठ गया और चिड़िया से वह बातें करने लगा। बातों बातों में दोनों में दोस्ती हो गई। दोस्ती हो गई। अब जो कौवा रोज उस डाल पर आकर बैठने लगा। चिड़िया अपने जिसके घर में वह रहती थी उस ब्राह्मणी के बारे में कौवा को काफ़ी सारी बातें बताती कि कैसे ब्राह्मणी बहुत पूजा पाठ करती है और पंछियों को दाना डालती है और गाय कुत्ते को भी रोटी खिलाती है और कितनी पूजा पाठ करती है। वह भी उसकी देखा दाखी माता रानी पर विश्वास है और उसका जप करती रहती है। कौवा उसकी बातें सुनता और धीरे धीरे दोनों की दोस्ती पक्की हो गई। अब वे दोनों एक दिन दाना चुगने के लिए एक साथ उड़ चले। उड़ते उड़ते कौवा ने देखा कि एक आंगन में लाल मिर्च सूखी हुई थी। कौवा चिड़िया से कहने लगा, चिड़िया देखो लाल मिर्च सूख रही है।
चिड़िया भी और कौवा दोनों उतरकर उस लाल मिर्च के पास आकर बैठ गए। लेकिन कौवा तो जो है बड़ा धोखेबाज था, वह तो चिड़िया के साथ दोस्ती करने का सिर्फ नाटक कर रहा था। वह चिड़िया से बोला, चिड़िया चलो एक शर्त लगाते हैं कि जो ज़्यादा लाल मिर्च खाएगा वह जीतेगा। चिड़िया सोचने लगी, यह तो जो मेरा पक्का दोस्त है, मित्रता में ऐसा कहाँ होता है। वह कहने लगी कि ठीक है। चिड़िया ने कहा कि चलो शर्त लगा लेते हैं। तब कौवा ने कहा कि जो शर्त में जीत जाएगा वह जो हारने वाले को खा जाएगा। चिड़िया ने सोचा, यह तो मेरा दोस्त है, वैसे ही मजाक कर रहा है, भला ये मुझे क्यों खाएगा। तो वह बोली ठीक है। अब चिड़िया तो अपनी ईमानदारी से मिर्चें खा रही थी, लेकिन जो कौवा था वह तो बहुत कपटी था, उसके मन में तो कपट चल रहा था। वह तो चिड़िया के साथ मित्रता का नाटक कर रहा था और वह कुछ मिर्ची खाता और कुछ चिड़िया की नज़र बचा के चटाई के नीचे छिपा देता। अब चिड़िया हार गई। जब चिड़िया हार गई तो कौवा कहने लगा कि अब तो चिड़िया मैं तुझे खाऊंगा। वह चिड़िया पर झपटने लगा तो चिड़िया बेचारी डर गई और वह माता रानी को मन ही मन पुकारने लगी, हे माता रानी, इस दुख की घड़ी में मेरी रक्षा करो। तभी चिड़िया के मन में एक बात आई और वह कहने लगी कि ठीक है, तुम मुझे खा लेना, लेकिन पहले ये अपनी गंदी चोंच इसे धो के आओ। तुम क्या क्या इस चोंच से खाते हो, इसलिए मैं नहीं चाहती कि तुम ये गंदी चोंच मेरे लगाओ, पहले इसे जल में जाकर धो कर आओ। तब कौवा अपनी चोंच धोने के लिए नदी पर गया तो नदी कहने लगी कि मैं तुझे पानी नहीं दूंगी। इस पर कौवा कहने लगा कि मुझे तो अपनी चोंच डुबोनी है, इसको धोना है। तब नदी कहने लगी कि पहले जाओ और एक घड़ा लेकर आओ, उसमें पानी भरो और अपनी चोंच उसमें धो लो, मैं तुम्हारी गंदी चोंच अपनी नदी में नहीं डालने दूंगी। तब कौवा वहां से उड़ा और एक कुम्हार के पास पहुंचा। कुम्हार से कहने लगा कि कुम्हार, मुझे एक घड़ा दे दो। तब कुम्हार कहने लगा कि घड़े बनाने के लिए मेरे पास मिट्टी नहीं है, पहले जाओ तुम इसके लिए चिकनी मिट्टी लेकर आओ, तब मैं तुम्हारे लिए घड़ा बना दूंगा। वहां से कौवा उड़ चला और जमीन में जाकर चोंच से मिट्टी खोदने लगा। तब धरती माता ने कहा कि ठहरो कौवा, पहले अपनी चोंच बंद करो और मुझे खोदना बंद करो, तुम्हारी चोंच इतनी गंदी है, पहले जाओ और एक कुदाल लेकर आओ।
तब मुझे खोदना। अब वहां से कौवा उड़ चला और वह एक बढ़ई के पास गया और उससे कहने लगा, बढ़ई मुझे एक कुदाल बना दो। तब बढ़ई कहने लगा कि इसके लिए तो एक लकड़ी और आग की जरूरत पड़ेगी, आग ले आओ और लकड़ी ले आओ, मैं तुम्हारी कुदाल बना दूंगा। वहां से कौवा उड़ा तो उसने देखा कि एक गांव में एक औरत खाना पका रही है चूल्हे पर, चूल्हे में आग जल रही थी। वह उस औरत के पास पहुंचा और उससे कहने लगा कि यह आग मुझे दे दो क्योंकि मुझे कुदाल बनानी है। अब उस औरत ने चूल्हे में से जलती हुई लकड़ी निकाली और कौवे की चोंच पर दे मारी, जिससे कौवा वहीं पर जलकर मर गया। अब बेचारी चिड़िया अपनी जान बचाकर वापस अपने पेड़ पर आ गई और वह मन ही मन माता रानी का रटन करने लगी और उसे आज से और ज़्यादा विश्वास हो गया कि कैसे माता रानी ने उसके मुसीबत में उसकी जान की रक्षा की है और उसके विश्वास को बढ़ाया है। अब वह दिन रात माता रानी का नाम जपती और उस ब्राह्मणी को देखती और उसी घोंसले में रहती। जो ब्राह्मणी अन्न के दाने डालती उन्हीं को वह खा लेती। अब वह दाना लेने भी ज़्यादा दूर नहीं जाती थी। वह ब्राह्मणी के आचरण को देखकर बहुत खुश थी और उसी के आचरण को देखकर वह भी अपने मन ही मन अवसान माता को याद करती। जब ब्राह्मणी के घर पूजा होती, सुहागने आती तो वह भी एक कोने में उड़कर बैठ जाती और पूरी पूजा देखती। इससे अवसान माता की कृपा से वह अपने बच्चों के साथ, चिड़िया ने भी अंडे दिए थे जिसमें उसके बच्चे निकल आए थे और चिड़िया का भी परिवार जो फल फूल रहा था। उधर ब्राह्मण और ब्राह्मणी का परिवार भी फल फूल रहा था और उनके गरीबी के दिन दूर हो रहे थे। ब्राह्मणी अपने नियम पर बनी हुई थी। वह हमेशा रोज पूजा पाठ करती, गाय कुत्ते को रोटी खिलाती, पंछियों को दाना डालती, पानी रखती और तब भोजन करती। यह उसके नियम बन चुका था, जिससे उसके घर में लक्ष्मी माता की कृपा होने लगी और धीरे धीरे वे गरीबी रेखा से ऊपर उठ गए। अब वह जब भी उनका मन होता, जब भी उन्हें लगता कि हमारे घर में कुछ बचत हुई है, तभी वह अवसान माता की पूजा कराते, सुहागने बुलाते। इस तरीके से उनके दिन सुखपूर्वक बीत रहे थे। हे अवसान माता, जैसे आपने चिड़िया पर और ब्राह्मणी पर कृपा करी, वैसे सब पर करना, सबकी मनोकामना पूरी करना। बोलो अवसान माता की जय।